हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ सब लोग अपने अपने घरों में बहुत स्वस्थ हैं और सुरक्षित हैं। घरों में रहें, सुरक्षित रहें, यही बहुत ज़रूरी है इस समय में। इस समय में सबसे ज़्यादा ज़रूरी यही है कि आप लोग अपने और अपने परिवार का ध्यान रखें और कुछ भी ज़रूरी नहीं है। हम सब लोग आप लोगों के लिए रोज़ाना कुछ ना कुछ नई गाइडेंस, नई चीज़ें डालते रहते हैं। यूट्यूब पर आपको बहुत सी वीडियोस मिलेंगी जिसको आप रीडिंग जिनकी देख सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं, ताकि आप लोग अपने लाइफ के बारे में आगे सोच सकें। तो कुछ समय ऐसा होता है जब हमें बैठकर ये सोचना होता है कि आगे क्या किया जा सकता है। तो इसके लिए आप यूट्यूब पर वीडियोज़ देख सकते हैं, अपना एंटरटेनमेंट कर सकते हैं और इसके साथ साथ अपने लिए गाइडेंस भी ले सकते हैं। तो घर से निकलना बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। जो लोग काम पर जाते हैं वही लोग निकलें, बाकी सब घर रहकर अपने आप को और अपने परिवार को सेफ रखने की कोशिश करें। एक और मैसेज आपको देना चाहूँगी कि कोविड से डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, सेफ्टी की ज़रूरत है, सेफ रहने की ज़रूरत है और प्रिकॉशंस की ज़रूरत है। कोविड का रिकवरी रेट बहुत ज़्यादा है, तो घर पर आयुर्वेदिक चीज़ों का इस्तेमाल करें। घर पर आप उन चीज़ों का इस्तेमाल करें जो हमारे आयुर्वेदा में बहुत पुराने बताई गई हैं। बहुत से मैसेजेस फ्लैश हो रहे हैं जो व्हाट्सएप पर भी हैं और इसके साथ साथ आपको सोशल मीडिया पर बहुत सारी जगह पर मिलेंगे। ये एक तरह से आयुर्वेदिक चीज़ें हमारे लिए अमृत का काम कर सकती हैं। तुलसी है, प्याज है, इसके साथ साथ बहुत सारी और जो रेस्पिरेटरी सिस्टम को ठीक करने वाली दवाएँ हैं जिन्हें हम आयुर्वेद में और किचन में यूज़ करते हैं, बहुत से ऐसी दवाएँ हैं जिनका आप इस्तेमाल कर सकते हो। और जब आपको किसी भी तरह की इन्फेक्शन है, आपके लंग्स में किसी तरह की इन्फेक्शन है, तो उसे पहले ही रोका जा सकता है। तो प्रिकॉशन फर्स्ट डे से लेना शुरू कर दें और आयुर्वेदिक चीज़ों का इस्तेमाल फर्स्ट डे से शुरू कर दें। इन्फेक्शन आपको छुएगा भी नहीं। इसके साथ हमारे स्पिरिचुअल वर्ल्ड में ऐसे बहुत सी चीज़ें हैं जैसे हीलिंग नंबर्स हैं, हीलिंग कोड्स हैं और बहुत से उपाय हैं जिसको करके भी इन चीज़ों को, यानी कि एक तरह से कोविड भी तो वायरस है और कोविड एक इन्फेक्शन है। कोविड जो है वो एक तरह से एक सूक्ष्म रूप है नेगेटिव एनर्जी का, तो इसे रोका जा सकता है हीलिंग कोड्स को, हीलिंग नंबर्स को और उपायों के साथ। तो आप उपाय कर सकते हैं। मैं अपने दूसरे चैनल मिस्टिकल ऊर्जा पर बहुत से उपाय देती रहती हूँ जिसको समझ कर सुनकर आप भी अप्लाई करके देख सकते हैं। आपको ज़रूर रिलीफ होगा, आपके लिए कुछ ना कुछ रास्ते आपको ज़रूर दिखाई देंगे। तो आप मिस्टिकल ऊर्जा पर जाकर रेमेडीज़ देख सकते हैं जिससे किसी ना किसी तरह का आराम महसूस हो और कोई ना कोई सकारात्मक ऊर्जा आपके आसपास, आपके ऑरा में बनी रहे ताकि आपको ये चीज़ें छू भी ना पाएँ।
दूसरा सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है आपका पॉजिटिव रहना। आप जितना पॉजिटिव रहेंगे आपको कोई नेगेटिव चीज़ छू नहीं सकती है। आप जितना पॉजिटिव रहेंगे, छोटा मोटा बुखार आकर चला जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा, क्योंकि आप इतने पॉजिटिव हैं कि आपके ऑरा तक ये नेगेटिव चीज़ें नहीं पहुंच सकती। तो इसलिए सबसे ज़रूरी है पॉजिटिव रहना। आपको कुछ नहीं होगा, इस बात का विश्वास रखेंगे तो आपको वाकई में कुछ नहीं होगा। जब आप थोड़े से भी नकारात्मक होते हैं उसी समय पर आपका ऑक्सीजन लेवल कम हो जाता है। तो इसलिए इस बात को समझते हुए बिल्कुल भी नकारात्मक नहीं होना, नेगेटिव एनर्जी को अपने पास नहीं आने देना, इसको याद रखें। आपको कुछ नहीं होगा, कभी कुछ नहीं होगा। विश्वास रखें, भगवान पर विश्वास रखें और अपने आप को तंदुरुस्त रखने की कोशिश करें। कम से कम टीवी देखें और ज़्यादा से ज़्यादा मेडिटेशन करें। ये ज़रूरी है क्योंकि टीवी में जो भी नेगेटिव चीज़ें आ रही हैं वो हम सब पर असर करती हैं। टीवी को बंद रखें, प्रिकॉशंस पूरा लें और अगर आप देखना चाहते हैं तो कुछ सकारात्मक देखने की कोशिश करें। मेडिटेशन जितना करेंगे उतना ही ध्यान आपका किसी और चीज़ में लगेगा, आपका ध्यान इन फालतू की चीज़ों में नहीं लगेगा, आपको कुछ भी नहीं होगा, ये गारंटेड है अगर आप पॉजिटिव रहते हैं और मेडिटेट करते हैं और अपने मन को स्थिर रखते हैं, अपनी भावनाओं को स्थिर रखते हैं। तो कुछ समय के लिए अपने आप को बिल्कुल आप आइसोलेशन में तो हैं ही, क्योंकि घर पर रहना है तो आइसोलेट तो हो ही रहे हैं, तो क्यों ना मेडिटेट किया जाए और अपने समय को पॉजिटिव तरीके से बिताया जाए। तो इसलिए जो भी आप कर सकते हैं अपने लिए, अपने परिवार के लिए, उनके साथ समय बिताएं, उनके साथ मेडिटेट करें, अपने घर पर रहकर अपने बारे में और अपने परिवार के बारे में सिर्फ और सिर्फ सकारात्मक सोचें। और अगर उपाय करना चाहते हैं तो मिस्टिकल ऊर्जा पर जाकर उपाय देख सकते हैं। वहाँ पर मैंने कई ऐसे उपाय दिए हैं जिससे हेल्थ अच्छी हो सकती है। अगर घर में कोई बीमार है तो उसके लिए भी आप कर सकते हो। अगर आप हेल्थ को अच्छा रखने के लिए करना चाहते हो तो वहाँ उसके लिए भी कुछ उपाय दिए गए हैं, तो वहाँ पर जाकर आप अपने अपने तरीके से उन वीडियोस को देख सकते हो। तो अब हम बात करेंगे आज की रीडिंग के बारे में। आज जो रीडिंग मैं आपके लिए करने वाली हूँ उस रीडिंग में है कि आने वाले तीन महीनों में आपकी किस्मत में क्या बदलाव आ सकते हैं, आपकी किस्मत आपके लिए क्या लेकर आ सकती है। यहाँ पर दो पाइल्स हैं आपके लिए। फर्स्ट पाइल में भी आपको एक दरवाज़ा दिखाई देगा और सेकंड पाइल में भी आपको एक दरवाज़ा दिखाई देगा, जो आपकी किस्मत का दरवाज़ा मैं कह सकती हूँ। आपकी किस्मत इन दरवाज़ों को खोलकर आपको क्या देने वाली है और कहाँ पर आपको प्रिकॉशंस रखने के लिए कहती है, क्योंकि हम हमेशा पॉजिटिविटी के साथ इस बात को ज़रूर लेते हैं कि स्ट्रगल्स क्या आने वाली हैं, तो उन स्ट्रगल्स के लिए पहले तैयार रहना है। उन स्ट्रगल्स के लिए हमें अगर पहले पता चल जाए तो हम अवेयर हो जाते हैं और वो स्ट्रगल्स इतनी छोटे से तरीके से हमारे सामने से गुजर जाती है कि हमें पता भी नहीं चलता। तो चलिए आज जानते हैं कि next 3 Months आपके लिए क्या मूवमेंट्स हो सकते हैं, क्या मूव कर सकते हैं आप, कहाँ मूव कर सकते हैं, क्या रास्ते हैं, क्या मंजिलें हैं। चलिए सब जानते हैं। मैं बात करूंगी फर्स्ट पाइल की। अगर आपने फर्स्ट पाइल को चूज़ किया है तो अब ये रीडिंग आपकी होगी।
आपके लिए यहाँ पर जो एनर्जीज हैं वो है ten of sword, the hermit, eight of sword, page of sword, queen of wands, eight of cups, judgement, three of wands, ace of pentacle और टेन ऑफ कप्स। तो मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ कि next 3 Months, पहले महीने में भी हो सकता है, दूसरे में भी हो सकता है, तीसरे में भी हो सकता है। तो आने वाले 3 महीनों के बारे में बात कर रही हूँ। आपके लिए कुछ पहले थोड़ा सा मैं आपको आपके स्ट्रगल्स बता देती हूँ। जो भी लोग स्ट्रगल कर चुके हैं या कर रहे हैं, आपके लिए कुछ ऐसा है जो आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है। वो हेल्थ हो सकती है, वो रिश्ते हो सकते हैं। कुछ लोग मुझे यहाँ पर रिश्तों के बारे में बहुत ज़्यादा परेशान नज़र आ रहे हैं, जो अपने रिश्ते से मूव ऑन कर चुके हैं। तो आने वाले 3 महीने आपको स्टेबिलिटी देंगे। आने वाले 3 महीने रिश्तों के लिए जो लोग मूव ऑन कर चुके हैं, सबसे पहले उनकी ही बात करने वाली हूँ। तो आपके लिए आने वाले 3 महीनों में कुछ ऐसा होगा जो आपके लिए बहुत अच्छा होने वाला है। आप पूरी तरह से अपनी एनर्जी से बाहर आएंगे और पूरी तरह से अपने आप को स्टेबिलिटी में आता हुआ देखेंगे। जो चीज़ें आप नहीं कर पाए थे वो कर पाएंगे। तो आपके लिए जजमेंट है, आपके लिए बहुत नई अपॉर्चुनिटीज़ हैं। रिश्तों को लेकर आपने जो दर्द झेला है, जो दर्द से आप गुजर चुके हैं, बस आप ये समझ लीजिए कि आप उससे गुजर चुके हैं। आपको और दर्द झेलने की ज़रूरत नहीं है। आपके लिए बहुत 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 पॉजिटिव एनर्जीज़ आने वाली हैं। तो आपको उन पॉजिटिव एनर्जीज़ को एक्सेप्ट करना होगा। आने वाले 3 महीनों में आपको किसी भी समय पर आपकी किस्मत नॉक कर सकती है, तो इसलिए घबराएं बिल्कुल भी नहीं। जिस एनर्जी में आप खुद को फंसा हुआ महसूस कर रहे हैं, आप खुद को बंधा हुआ महसूस कर रहे हैं, उससे आप बहुत जल्द हील हो जाएंगे। आप जल्दी ही अपनी बेड़ियाँ खोलेंगे, आप जल्दी अपने लिए इंपॉर्टेंट डिसीजंस लेंगे और आपको लगेगा जैसे जो भी दर्द आपको मिला है उससे हीलिंग भी हो गई है। जजमेंट कार्ड दिखाता है कि आपके दर्द की हीलिंग बहुत जल्द हो जाएगी, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। जो लोग अपनी हेल्थ के लिए परेशान हैं, जो लोग बहुत बड़ा दर्द झेल चुके हैं, कुछ लोग मुझे यहाँ पर कोविड से प्र-, परेशान भी नज़र आ रहे हैं। कोविड का दर्द जो लोग झेल चुके हैं उनको भी हीलिंग मिलेगी और वो लोग भी इस परेशानी से बाहर आएंगे। आपके लिए एक बात मैं ज़रूर कहूँगी, जैसे मैंने पहले कहा कि आपको मेडिटेट ज़रूर करना चाहिए, गॉड गाइडेंस ज़रूर लेनी चाहिए, आपको भरोसा करना चाहिए खुद पर और आइसोलेट होकर, आप बहुत ज़्यादा आइसोलेशन में रहकर अपने बारे में, अपने लिए मनन करने की कोशिश करें। हेरमिट और जजमेंट ये दोनों यही बता रहे हैं कि जितना आप खुद को जज करेंगे, जितना आप खुद को एनालाइज करेंगे, जितना आप खुद के लिए समय निकालेंगे, जितना आप खुद के बारे में सोचेंगे, उतना ही आप इन चीज़ों से बाहर आ पाएंगे। next 3 Months जो हैं वो आपके लिए कई इंपॉर्टेंट डिसीजन लेने के हो सकते हैं। आपने अपने परिवार के लिए कोई बड़ा डिसीजन लेना हो सकता है। आप अपने घर परिवार में रहकर कुछ अच्छा करेंगे, उनके साथ समय बिताएंगे। कुछ लोग मुझे यहाँ पर अपनी फैमिली के साथ समय बिताते हुए नज़र आ रहे हैं, जिसको आप खूब एंजॉय करेंगे।
आप अगर कमिटेड पर्सन हैं तो आप अपनी फैमिली के साथ बहुत एंजॉय कर सकते हैं। कुछ लोगों के कुछ ऐसे काम भी थे जो आपने बाहर जाकर करने थे, जो आपने बाहर निकल कर करने थे, तो अभी तो आप खुद को स्टक महसूस कर रहे हो, पर आने वाले समय में आप बाहर निकलोगे, अपने लिए कुछ नया स्टार्ट करोगे, कुछ नई बिगनिंग हो सकती है, आपके करियर को लेकर कुछ नया बिगनिंग हो सकती है। यहाँ पर कुछ मुझे ऐसा लगता है जैसे बहुत ही क्विकली आप करना चाहते थे पर अभी वो नहीं हो पा रहा। आपके जो प्रोजेक्ट थे, जो चीज़ें सोची हुई थी, वो अभी स्टक हैं, पर आगे आने वाले टाइम में वो भी पूरी होंगी और शुरू भी होंगी। जो लोग किसी नए प्रोजेक्ट को करना चाहते हैं, आने वाले तीन महीनों में ज़रूर आपका वो प्रोजेक्ट शुरू हो जाएगा। आपको ज़रूर नई नई अपॉर्चुनिटीज़ दिखाई देंगी। बहुत पैशन के साथ उस काम को करोगे, बहुत प्लानिंग की हुई है आपने उस काम की, बहुत ज़्यादा आप सोच रहे थे उस प्लान काम के लिए, तो आपकी जो प्लानिंग्स हैं वो अभी तो नहीं पर आने वाले समय में थ्री मंथ्स के अंदर अंदर वो इम्प्लीमेंट होने के चांसेस मुझे यहाँ पर पूरे पूरे नज़र आ रहे हैं। कुछ लोग कहीं बाहर भी जा सकते हैं। अगर आपने बाहर जाने का प्लान किया हुआ था, विदेश जाना चाहते थे, तो वहाँ पर भी आपके लिए रास्ते बनने लगेंगे। आपको कुछ ना कुछ अपॉर्चुनिटीज़ जो आपके लिए दिमाग में चल रही थी कि प्लानिंग आपकी बहुत ज़्यादा है पर आप उसे कर नहीं पाए, आप बहुत स्टक हैं, बहुत आप रुके हुए हैं, पर आने वाले टाइम में ऐसा नहीं होगा। ये चीज़ें सब स्मूथ हो जाएंगी और आप निकल जाएंगे अपनी मंजिल की तरफ। ये टाइम ऐसा है जब एनर्जीज़ बहुत ज़्यादा स्टक मुझे नज़र आ रही हैं। आने वाले एक महीने तक ऐसा ही कुछ मुझे महसूस हो रहा है कि रहेगा, पर आने वाले समय के बाद जैसे मई का महीना बीतेगा, आपकी ज़िंदगी में फिर से एक टर्निंग पॉइंट आएगा और आप अपने जीवन में फिर से आगे बढ़ेंगे। तो रुकी हुई चीज़ें चलने लगेंगी और रुकी हुई एनर्जीज़ फिर से मूवमेंट में आएंगी और आप आगे बढ़ सकते हैं। जिन लोगों ने अभी कुछ भी नहीं सोचा है, जिन लोगों ने अभी कोई प्लानिंग नहीं की है, जिन लोगों ने अभी अपने आप को बिल्कुल सरेंडर किया हुआ है कि वो कुछ नहीं कर सकते हैं, वो बंधे हुए हैं, अपने आप को स्टक लग रहा है आपको, तो आपके लिए भी कुछ नई बिगनिंग हो सकती है जिसका आपको बाद में पता चलेगा, जिसका आपको बाद में क्लैरिटी होगी कि ये मेरे लिए नई बिगनिंग है। और आप देखेंगे कि तीन महीने के अंदर अंदर आपके लिए कुछ ना कुछ नया स्टार्ट ज़रूर होगा। जो अपने बिजनेस को स्टार्ट करना चाहते हैं वो भी इन तीन महीनों में कर सकते हैं। आपके लिए भी यहाँ पर डिवाइन एनर्जीज़ का साथ आपको मिलेगा और आप अपने बिजनेस के लिए कुछ नया करने की सोच सकते हो। तो काफ़ी अच्छी एनर्जीज़ भी हैं। पर एक बात मैं ये ज़रूर कहूँगी कि टेन ऑफ स्वॉर्ड और एट ऑफ स्वॉर्ड और पेज ऑफ स्वॉर्ड, तो यहाँ पर ये जो स्वॉर्ड की एनर्जीज़ हैं हमें इससे बाहर आना है। तो आप इससे कैसे बाहर आएंगे? हेरमिट बताता है कि एट ऑफ स्वॉर्ड और टेन ऑफ स्वॉर्ड की एनर्जी से आप आइसोलेट होकर मेडिटेट करके बाहर आ सकते हैं। कुछ बहुत ज़्यादा बुरा नहीं है। अगर आप देखें, अगर आप देखें तो आपके लिए बहुत अच्छी एनर्जीज़ के साथ साथ यहाँ पर सिर्फ टू कार्ड्स ऐसे हैं जो नेगेटिव हैं।
तो इस ब्लॉकेज को आपको दूर रखना है अपने आप से, इस ब्लॉकेज से आपको बाहर आना है। खुद के लिए आप सीखें, खुद के लिए करना सीखें, खुद के लिए स्टैंड लेना सीखें, खुद को बदलना सीखें। आपके लिए तीन महीने का ये समय ट्रांसफॉर्मेशन का हो सकता है। ये समय आपको बताएगा कि ट्रांसफॉर्म कैसे होना है, अपनी ज़िंदगी को ट्रांसफॉर्म कैसे करना है। डिवाइन हीलिंग्स का साथ आपको मिल रहा है, जजमेंट है, एस ऑफ पेंटिकल है, तो दोनों में आपको डिवाइन एनर्जीज दिखाई दे रही हैं। तो विश्वास रखें कि एक ना एक दिन सब कुछ बदल जाएगा, एक ना एक दिन वो चीज़ें बदल जाएंगी जो आपको दर्द दे चुकी हैं, जो आपको परेशान कर चुकी हैं, जो आपको हर्ट कर चुकी हैं, जिन्होंने आपको स्ट्रेस दिया है, जिन्होंने आपको मुश्किलें दी हैं, ऑब्स्टेकल्स दी हैं, हर्डल्स दी हैं। ये सब चीज़ें बदल जाएंगी क्योंकि एनर्जीज कभी एक जैसी नहीं रहती, वो हमेशा बदलती रहती हैं। तो आने वाला समय आपके लिए बेहतरीन समय है। इस बेहतरीन समय के इंतज़ार में रहें और बेहतरीन समय को अच्छे से एंजॉय करने के लिए अभी से तैयारियां शुरू कर दें। ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। और जैसे मैंने कहा, पॉजिटिव रहें। पॉजिटिव रहकर ज़िंदगी को बदला जा सकता है और अगर आप ज़िंदगी को बदलना चाहें तो आपको कोई नहीं रोक सकता उसे बदलने से। आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दें, कमेंट ज़रूर करें और बताएं ज़रूर कि आपको कितना रेजोनेट हुई है। आज के लिए इतना ही। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए stay blessed, stay happy, thank you. अब मैं बात करूंगी पाइल नंबर टू की। पाइल नंबर टू, अगर आपने सेकंड पाइल इस दरवाजे को चुना है, सिंगल डोर को चुना है, तो अब ये रीडिंग आपकी होने वाली है। आपकी ज़िंदगी में आने वाले तीन महीने क्या लेकर आ रहे हैं, कहाँ फोकस करना है, कहाँ कंसंट्रेट करना है और कहाँ आपने रुकना है, ठहरना है और अपने लिए सोचना है। तो चलिए सारी बातें करेंगे। आज की रीडिंग को मैं स्टार्ट करती हूँ और आने वाले तीन महीनों के लिए क्या गाइडेंस है आप देख सकते हो। आपके लिए यहाँ पर है eight of cups, king of sword, five of wands. आपके लिए है यहाँ पर nine of cups, two of cups, the tower और है द लवर की energy, high priestess, knight of pentacle, king of cups. तो पाइल नंबर टू आपके लिए गुड न्यूज़ है बहुत ज़्यादा। आप जिस रिश्ते से मूव ऑन कर चुके हैं, आपके दर्द का रिश्ता जिसने आपको बहुत दुख दिया है, जिसने आपकी भावनाओं को हर्ट किया है, जिसने आपको बहुत कुछ बुरा दिया है, यहाँ पर वो बुरे वक्त के समय को ख़त्म करने का समय है। आप आने वाले तीन महीनों में आप Soulmate जर्नी में हैं, twinflame जर्नी में हैं, आप अपने Soulmate से मिल सकते हो। बहुत खूबसूरत कार्ड्स आए हैं उन लोगों के लिए यहाँ पर जो हमेशा ये पूछते हैं कि ये जर्नी कब कंप्लीट होगी, Soulmate से कब मिलेंगे, ट्विन से कब मिलेंगे। तो आपके लिए है नाइन ऑफ कप्स, आपके लिए टू ऑफ कप्स, आपके लिए लवर्स की एनर्जी जो ये बताती है कि पुरानी चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी, अब नई शुरुआत का समय आने वाला है।
आपके लिए कोई प्रपोज़ल आ सकता है, आपके लिए आने वाले समय में एक नई ज़िंदगी की शुरुआत हो सकती है। कोई रोमांटिक प्रपोज़ल आ सकता है जिसकी आप वेट कर रहे थे, जो लगता था कि अब ज़िंदगी में शायद कभी नहीं होगा, आपकी ज़िंदगी में वो हो सकता है। तो जो लोग सिंगल हैं आपके लिए भी कुछ नया इन्वॉल्वमेंट हो सकता है किसी का, कोई नया पर्सन आपकी ज़िंदगी में आ सकता है जो अपने इमोशंस को आपसे व्यक्त करेगा, जो आपसे ये कहेगा आकर कि वो ज़िंदगी की शुरुआत करना चाहता है, वो ज़िंदगी में आपके साथ ही इस शुरुआत को करना चाहता है। तो इस तरह की एनर्जीज मुझे दिखाई दे रही हैं। किंग ऑफ कप्स है, टू ऑफ कप्स है, नाइन ऑफ कप्स है। तो एक सेटिस्फैक्शन होगी आपके साथ रिश्ते की कि आपने एक अच्छा रिश्ता शुरू किया है। आपको इस रिश्ते में रहकर एक अच्छी वाइब मिलेगी, एक अच्छा एनवायरनमेंट मिलेगा, आपको लगेगा आपने गलती नहीं की है। और जो लोग किसी रिश्ते से मूव ऑन करके आगे बढ़े हैं वो भी अब इस नए रिश्ते में आकर अपने आप को बिल्कुल ट्रांसफॉर्म पाएंगे। उनको लगेगा जैसे पुरानी ज़िंदगी को वो भूल चुके हैं, पुरानी ज़िंदगी को वो बिल्कुल अपनी ज़िंदगी से निकाल चुके हैं और उनको इसका एहसास भी नहीं होगा कि उनके साथ कितना बुरा हुआ है। आप लोगों के लिए अब अच्छा होगा, अब पॉजिटिव एनर्जीज मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। अगर मैं करियर की बात करूँ तो करियर के लिए भी जो लोग कॉम्पिटिशन्स फेस कर रहे थे, जिनको लगता था कि बहुत चीज़ें जो हैं वो समझ में नहीं आती, हिडन है, कुछ भी ऐसा नहीं महसूस हो रहा कि कुछ अच्छा होगा, आगे जाकर स्टेबिलिटी आएगी ज़िंदगी में, करियर कैसे सेट होगा, तो आपकी ज़िंदगी में भी स्टेबिलिटी आ सकती है। आप कुछ अच्छा सीख सकते हैं, कोई अच्छी एजुकेशन ले सकते हैं इन तीन महीनों में, कुछ ऐसा सीख सकते हैं जो क्रिएटिव हो, जिससे आपका दिल लगे, जिसको करने में आपको अच्छा लगे, जिसमें आपका मन करता हो कि आप ये काम करें, तो उसके लिए आपको समय मिलेगा। अगले तीन महीने आपके लिए कुछ क्रिएटिव करने के हैं। आपके दिल से जो निकले वो करें, आपके दिल ने जो कहा वो करें, आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगी, आपको अंदर से सेटिस्फेक्शन ज़रूर मिलेगी। आपको लगेगा आपने जो किया है वो सही किया है और आपको कभी भी ऐसा गिल्ट महसूस नहीं होगा कि आपने कुछ गलती की है। पहले आपके साथ जो भी हुआ, लोगों ने आपकी जो भी आपकी बुराइयां की, लोगों ने आपके पीछे बातें की या लोग आपके बारे में कुछ भी कहते रहे, अब वो ये कहेंगे कि आपने बहुत अच्छा किया, आपको रिवॉर्ड मिलेगा, आपको इसके लिए कुछ अच्छा देखने को मिलेगा, लोग आपकी प्रशंसा करेंगे, आपकी बातें करेंगे और कहेंगे कि आपने वाकई में कुछ किया है। तो ये समय आपके अंदर की प्रतिभा को निखारने का है, अपने आर्टिस्टिक स्किल्स को दिखाने का है। जो आर्ट आपके अंदर है, जो प्रतिभा आपके अंदर है, जो अभी तक आप नहीं दिखा पाए हो, उसको निकालें, उसको दिखाएं, अपने लिए कुछ नया सोचें, कुछ नया करें, कुछ क्रिएटिव करें ताकि आप अपना नाम बना पाएँ। तो तीन महीने आपके लिए बहुत अच्छे हैं और आपको बहुत कुछ देकर जा सकते हैं अपने अंदर की क्वालिटीज़ को बाहर निकालने के लिए। यहाँ पर आपको अपने स्किल्स को डेवलप करना है और अपने अंदर की प्रतिभा को, अपनी इंट्यूशन को जगाना है। एक बात और कहूँगी, आपके लिए ये तीन महीने स्पिरिचुअल अवेकनिंग के भी हैं। द लवर और हाई प्रिस्टेस ये दिखाते हैं कि आप स्पिरिचुअली खुद को अवेकन कर सकते हो, स्पिरिचुअली खुद को आगे बढ़ा सकते हो। अगर आप इस राह पर चलना चाहते हो तो ये भी बहुत खूबसूरत है, क्योंकि आप बहुत काइंड हार्टेड पर्सन हो, आप लोगों के लिए सोचना जानते हो, लोगों के लिए करना जानते हो और जब आप अपने दिल में इतना प्यार दूसरों के लिए रखते हो तो क्यों ना दूसरों को हील करें, क्यों ना दूसरों की बात को सुने, उनके दर्द को सुने और उनको हील करने की कोशिश करें। यहाँ पर मैं एक बात ज़रूर कह सकती हूँ कि तीन महीने तक आपके जीवन में इमोशनल स्टेबिलिटी आ जाएगी। आपको इमोशंस के लिए अब रोना नहीं पड़ेगा। आपको ये नहीं लगेगा कि लोग आपको धोखा देते हैं, आपको ये नहीं लगेगा कि लोग आपकी बातें करते हैं, लोग आपको हमेशा बुरा कहते हैं, लोग हमेशा आपके बारे में सोचते हैं और आपको जज करते हैं। तो ये चीज़ ख़त्म हो जाएगी। अगले तीन महीने में आपको स्टेबिलिटी मिल जाएगी अपनी लाइफ में और आप आगे बढ़ जाएंगे। कुछ लोग अपने पार्टनर के साथ आगे बढ़ेंगे, कुछ Soulmate के साथ आगे बढ़ेंगे, कुछ अपने रिश्तों में, अपने घर में स्टेबल नज़र आएंगे। तो रिश्तों को लेकर स्टेबिलिटी है, आपको चिंता की ज़रूरत नहीं है। तो इसलिए आपके लिए ये रीडिंग जो है वो काफ़ी अच्छी मुझे लग रही है। करियर को लेकर भी क्रिएटिव नज़र आएंगे, अपने दिल की आवाज़ को सुन पाएंगे और अपने दिल के अनुसार काम कर पाएंगे। यहाँ पर एक और खुशखबरी है, जो लोग अपने नए काम को शुरू करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। द टॉवर और एट ऑफ कप्स दिखाता है कि इनिशियली आपको लगेगा कि जैसे चीज़ें बहुत ज़्यादा हर्ट कर चुकी हैं, ख़त्म हो चुकी हैं, बहुत चीज़ें रुकेंगी तभी नई चीज़ें स्टार्ट होंगी। तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि उनको लॉस हो, उनको लगे कि शायद बहुत बड़ा लॉस हो गया है जिसकी भरपाई वो नहीं कर पाएंगे, पर ऐसा नहीं है। आपके आने वाले समय में इन सब चीज़ों की भरपाई बहुत आराम से हो जाएगी, आपको वरिड नहीं होना। करियर में अगर आपको लगता था कि बहुत लॉस हो गया है, बहुत कुछ नुकसान हो गया है, तो एक नुकसान आपके आने वाली ज़िंदगी का बहुत बड़ा फ़ायदा हो सकता है। आप इस बात को समझ कर चलें और अपने आप पर विश्वास रखें। विश्वास, मैं ये कह सकती हूँ आपको, विश्वास के साथ दुनिया कायम होती है और ये विश्वास तो बहुत बड़ा है जो इंसान अपने आप पर करता है। फिर वो कोई भी इंसान आपके आगे हो, कोई भी आपको गिराने की कोशिश करे, आप कभी नहीं गिरते अगर आप खुद पर विश्वास करते हैं। टॉवर की एनर्जी दिखाती है कि लॉस बहुत बड़ा हो सकता है पर आपके खुद से बड़ा नहीं हो सकता, इसलिए खुद पर विश्वास रखें, आप कभी नहीं गिरेंगे, आपकी ज़िंदगी में कभी नुकसान नहीं होगा, आपके अपने आप से बड़ा कोई नुकसान नहीं हो सकता। इसलिए खुद को हमेशा आप अपने साथ जोड़ के रखें, पॉजिटिव रहें और आगे बढ़ने की कोशिश करते रहें। कोशिश में आपको ज़रूर सक्सेस मिलती है जब आप कोशिश बार-बार करते रहते हैं। तो ये थी हमारे पाइल नंबर टू की रीडिंग। आने वाले तीन महीने आपको क्या देकर जाएंगे, आपकी ज़िंदगी में क्या हो सकता है और आपको क्या करना चाहिए। आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा पसंद आई हो तो लाइक भी कर सकते हैं और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए stay blessed, stay positive. Thank you.